नमस्कार दोस्तों, तो आज के जो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि बहुत ही जल्द इन्फिनिक्स का एक टोटली नया कैटेगरी का प्रोडक्ट इंडिया पे लॉन्च होने वाला है। और इस वीडियो का थंबनेल देख के ये तो आपको समझ में आ गया होगा, ये जो नया प्रोडक्ट ये दरअसल इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला लैपटॉप, और ये कोई ऐसा वैसा लैपटॉप नहीं। ये जो वीडियो आप पूरा अंत तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि इसका स्पेसिफिकेशन और Price दोनों ही शाओमी के या फिर रियलमी के जो लैपटॉप अवेलेबल है या फिर इस Price पॉइंट में बाकी के जो भी पॉपुलर लैपटॉप अवेलेबल है सबसे बेटर है। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा ये जो नया वाला लैपटॉप आने वाला है जिसका नाम है Infinix Inbook X1। तो इस लैपटॉप का डिज़ाइन क्या होगा, स्पेसिफिकेशन क्या होगा और ये जो लैपटॉप कितना बढ़िया होगा, इस वीडियो में इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। और इंट्रोडक्शन आज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। मुझे पता है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर देंगे, और अगर रेगुलर व्यूअर है और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को आप लाइक जरूर कर देंगे। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहले तुम देखेंगे ये जो लैपटॉप इसका डिज़ाइन। अभी आपको स्क्रीन में जो वीडियो दिख रहा होगा, मतलब जो वीडियो अभी प्ले हो रहा है, यही दरअसल Infinix Inbook X1 नाम का जो लैपटॉप उसका प्रोमो वीडियो। जैसे कि देख सकते हैं ये जो लैपटॉप बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन के साथ आता है और पर्टिकुलरली इसके जो ग्रीन और रेड कलर का ऑप्शन मुझे तो पर्सनली बहुत बढ़िया लगा। आपको इसमें से कौन सा कलर सबसे बढ़िया लगा नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता देना। तो ये जो लैपटॉप इसका ओवरऑल वेट है 1.48 केजी। अगर इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें, शाओमी या फिर रियलमी के लैपटॉप के जैसा इसमें आपको फुल्ली एल्यूमिनियम मेटल बॉडी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसका डिस्प्ले। इसमें आपको मिलेगा 14 inch full H D I P S display. इसके कलर में आपको मिलेगा 100% एस आर जी बी का ऑप्शन। और जैसे कि आप इस जगह पे देख सकते हैं इसके लैपटॉप के स्क्रीन को आप जैसे लिनोवो योगा टैबलेट होता है एग्जैक्टली सेम 180 डिग्री आप इसे फोल्ड कर सकते हैं। और अगर इस डिस्प्ले के मैक्सिमम ब्राइटनेस के बारे में बात करें वो दरअसल है 300 निट्स। इसके बाद हम बात करेंगे इसके प्रोसेसर, क्योंकि ऑब्वियसली लैपटॉप का मेन चीज़ होता है इसका प्रोसेसर। जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं इस लैपटॉप में आपको टोटल तीन वेरिएंट देखने को मिलेगा, I three, I five और आई सेवन, और तीनों का मॉडल नंबर आप देख सकते हैं। और ये जो मॉडल नंबर ये देख कर आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो लैपटॉप है दरअसल टेंथ जनरेशन प्रोसेसर के साथ आता है। अभी तक इसका इलेवन जनरेशन प्रोसेसर मार्केट में लॉन्च नहीं हुआ है। अगर इसके रैम और स्टोरेज वेरिएंट के बारे में बात करें, ये जो लैपटॉप दो अलग अलग रैम वेरिएंट में आता है, जो कि है आठ जी बी रैम या फिर सोलह जी बी रैम। और एस एस डी के मामले में आपको इसमें मिलेगा two fifty six G B या फिर five twelve G B P C I S S D, मतलब जिसे हम कहते हैं N V M E S S D. अगर इसके बैटरी के बारे में बात करें, इसमें आपको 55 वाट आवर का बैटरी मिलेगा, जिसे आप 65 वाट के चार्जर की मदद से फुल चार्ज कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर इसके पोर्ट के बारे में बात करें, इसमें आपको U S B 3.0 का दो पोर्ट मिलेगा, U S B 2.0 का एक पोर्ट मिलेगा, U S B C का दो पोर्ट मिलेगा। उसमें से एक पोर्ट के जरिए आप इसे चार्ज दे सकते हैं, दूसरे पोर्ट के जरिए आप अपने किसी मोबाइल को चार्ज दे सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको एस डी कार्ड का ऑप्शन, 3.5 एम जैक और माइक जैक दोनों अलग जैक आपको देखने को मिलेगा।
उसके साथ जो H D M I port वो भी आपको देखने को मिलेगा। और हाँ, एक स्पेशल इन्फॉर्मेशन मैं दे देता हूँ, अगर आपके पास कोई माइक नहीं है तो चिंता की कोई ज़रूरत नहीं, इसमें आपको दो डेडिकेटेड माइक देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर हम इसके कीबोर्ड के बारे में बात करें, जैसे कि इसमें देख सकते हैं इसमें आपको फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिलेगा। और इस Price पॉइंट का ये जो लैपटॉप पहला लैपटॉप होने वाला है जिसमें आपको क्वाड स्पीकर मिलेगा, वो भी DTS ऑडियो फीचर के साथ। तो यही दरअसल था ये जो Infinix Inbook X1 laptop, इसका फुल स्पेसिफिकेशन। और अगर इसके लॉन्च डेट के बारे में बात करें, मेरे सोर्स की तरफ से ऐसा इन्फॉर्मेशन मिला है इसी साल दिसंबर महीने पे इन्फिनिक्स अपना दो बढ़िया प्रोडक्ट इंडिया पे लॉन्च करेगा। उसमें से एक प्रोडक्ट है इन्फिनिक्स नोट 11 सीरीज और दूसरा प्रोडक्ट है लैपटॉप। मतलब सेम इवेंट में मोबाइल और लैपटॉप दोनों ही एक साथ लॉन्च हो जाएगा। और फाइनली अगर हम इसके Price के बारे में बात करें, जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ये जो लैपटॉप इंडिया पे 33 से 36,000 रुपीज़ के अंदर ही लॉन्च होगा, उससे ज़्यादा तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ये चीज़ मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ। तो अभी हर वीडियो का जैसा इस वीडियो में आपको कहूँगा कि ये जो लैपटॉप क्या इस Price पॉइंट के बाकी के लैपटॉप से बढ़िया है या फिर नहीं। अब देखिए, पहले तो हम बात करेंगे आसूस, लिनोवो, डेल इस सब लैपटॉप के बारे में। अगर आप अभी मार्केट में देखेंगे इतना बढ़िया डिज़ाइन के साथ इतना बढ़िया स्पेसिफिकेशन वाला लैपटॉप एटलीस्ट 35,000 रुपीज़ में तो कोई कंपनी आपको प्रोवाइड नहीं कर रहा। सेम स्पेसिफिकेशन के साथ आपको मिनिमम 40 से 45,000 रुपीज़ खर्चा करना पड़ेगा दूसरे किसी लैपटॉप अगर लेने जाएंगे तो। और अगर आप सेम Price पॉइंट में शाओमी या फिर रियलमी के लैपटॉप को देखेंगे तो उसमें भी आपको ऑलमोस्ट सेम स्पेसिफिकेशन मिलेगा, लेकिन शाओमी का लैपटॉप का Price शुरू होता है 42,000 रुपीज़ से और रियलमी का लैपटॉप शुरू होता है 44,000 रुपीज़ से। लेकिन इन्फिनिक्स का ये जो लैपटॉप ये आपको मिल रहा है 35,000 रुपीज़ के आसपास। तो मतलब देख सकते हैं कि स्पेसिफिकेशन के मामले में ये जो लैपटॉप इस Price पॉइंट का सबसे बढ़िया ऑप्शन है। और अगर Price के बारे में बात करें, इस Price पॉइंट के बाकी सभी लैपटॉप के मुकाबले और भी सस्ते में बिकेगा। तो अभी जो सबसे मेन सवाल, क्या ये जो लैपटॉप एजुकेशन पर्पस के लिए, गेमिंग के लिए या फिर मूवी वॉचिंग के लिए लेना चाहिए या फिर नहीं। अब देखिए, इधर मैं मेरे एक एक्सपीरियंस देना चाहूँगा। इस लैपटॉप के साथ जितना मुझे लग रहा है सबसे बड़ा दिक्कत होने वाला है इसका सर्विस सेंटर। देखिए, ऐसा मैं नहीं बोल रहा कि इसका सर्विस सेंटर बुरा है, अगर आप सर्विस सेंटर में जाएंगे तो आपका रिपेयर हो जाएगा, लेकिन नंबर ऑफ सर्विस सेंटर बहुत सारा कम है। और अगर आप किसी लोकल स्टोर से इसे ठीक करवाने जाएंगे तो उसमें एक प्रॉब्लम हो जो कि मैंने रिसेंटली फेस किया। तो दुनिया के सभी कंपनी, तो मतलब जो जो कंपनी लैपटॉप बनाता है, हर एक लैपटॉप का जो स्ट्रक्चर वो थोड़ा सा अलग है। यही रीजन की वजह से एक एक्सपीरियंस्ड मैकेनिक को ये पता है कि कौन से लैपटॉप में कौन से पार्ट्स है और उसमें कौन सा प्रॉब्लम हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लेनोवो का लैपटॉप ज़्यादा दिन तक इस्तेमाल करेंगे तो उसमें जो कीपैड का टच या फिर जो ऑडियो सिस्टम उसमें कभी कभार प्रॉब्लम होता है। अगर आप डेल का लैपटॉप इस्तेमाल करेंगे तो उसमें कीबोर्ड में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है बहुत दिन इस्तेमाल करने के बाद। अगर आप एचपी का लैपटॉप इस्तेमाल करेंगे तो उसमें मदरबोर्ड के अंदर थोड़ा सा आईसी का इशू होता है अगर आप बहुत साल तक इस्तेमाल करेंगे तो। तो मतलब देख सकते हैं कि हर एक लैपटॉप का एक स्पेशल मैकेनिज्म होता है। तो यही चीज़ मैं आपको कहना चाहता हूँ, ये लैपटॉप लॉन्च होने के बाद अगर ये लैपटॉप खराब होता है और अगर आप लोकल मार्केट से ठीक करवाना चाहेंगे तो लोकल जो मैकेनिक उसे समझ में नहीं आएगा कि ये जो नया कंपनी का लैपटॉप इसका अंदर का मैकेनिज्म क्या है। ऐसा नहीं बोल रहा कि उसके लिए इम्पॉसिबल होगा, लेकिन हाँ उसके लिए ये जो लैपटॉप रिपेयर करना बहुत मुश्किल तो जरूर होगा। तो इसीलिए इधर मैं आपको यही चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप पहली बार लैपटॉप लेते मतलब अगर आपको कंप्यूटर या फिर लैपटॉप इस्तेमाल करना उतना ज़्यादा नहीं आता तो कोशिश कीजिए कि इन्फिनिक्स से ये लैपटॉप ना इस्तेमाल करने की, क्योंकि मैंने बहुत बार ये चीज़ देखा है कि जब कोई इंसान बिल्कुल पहली बार लैपटॉप इस्तेमाल करता है तो वो सॉफ्टवेयर में कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर कर देता है, जिसके कारण उसे मैकेनिक के पास उसे ले जाना पड़ता है। और जैसे कि मैंने आपको कहा, इसका मैकेनिक आपको आसानी से नहीं मिलेगा, तो इसलिए ये जो लैपटॉप मैं उन लोगों को रिकमेंड करूंगा जो लैपटॉप इस्तेमाल करने में ऑलरेडी एक्सपर्ट है। मेरे ख्याल से इन्फिनिक्स का ये जो लैपटॉप उन लोगों के लिए सबसे बढ़िया होगा। वैसे अभी आप मुझे जो कमेंट में ज़रूर बताना कि जो इन्फिनिक्स का लैपटॉप आने वाला है इसका डिज़ाइन, स्पेसिफिकेशन और Price देख के आपको कैसा लगा, और अगर आप इस Price पॉइंट के अंदर कोई अच्छा खासा लैपटॉप ढूंढ रहे हैं तो आप क्या लेना चाहेंगे, इन्फिनिक्स का ये जो लैपटॉप आने वाला है इसे लेना चाहेंगे या फिर इस Price पॉइंट में अवेलेबल जो एच पी, डेल या फिर लिनोवो का लैपटॉप है आप उसे लेना चाहेंगे। इसके बारे में मुझे जो कमेंट में कहना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलता है अगली वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.